सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकॉन को दबाए लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए चार दिनों पहले एक फेक जीयो के सर्कुलेशन के कारण है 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 यूट्राबाद शहर और तेलंगाना स्टेट में बहुत जगह पैनिक क्रियेट हुआ CCS के तरफ से इमिडियेट्री केस रिजिस्टेशन हुआ और उसके बाद CCS और टास्क पोर्स के जॉइंट ऑपरेशन में अक्यूजड श्रीपती संजीव कुमार को अरेस्ट किया गया अक्यूजड श्रीपती संजीव कुमार अपने डेल लैप्टॉप में ऑनलाइन जियो डाउनलोड करके उसको मॉर्फ करके डैमपर करके एपिडेमिक बिजीजेज रैट के तहत एक फेक जियो क्रियेट करके अपने सेलफोन से वाटसैप ग्रूप के वेरियस ग्रूप में सर्कुलेट किये और जिसके कारण बहुत लोगों को परिशानी हुई बहुत लोगों को पैनिक हुआ जैसा कि आप चांदते हैं कि जीओ एक बहुत सीरियस डॉक्यमेंट है जीओ सरकार की जो नीती होती है पॉलिसी होती है वह बताता है और उसके बारे में अगर कोई कोई लाइटली या कोई मिश्शिफ माइड पैनिक क्रियेट करने के लिए अगर कोई फॉल्स जीओ क्रियेट करता है तो यह बहुत बड़ा गुनाह है बहुत बड़ा क्राइब है श्रीपती संजीव कुमार है प्रेसेडेंट आफ मादापूर और इस पूरे ऑपरेशन मे अठावर सो से ज्यादा सेलफोन का इग्जामिनेशन हुआ और खास करके हमारे सीचेस की टीम साइबर सेल टीम अंडर दे लीडर्शिप अफ एसीपी के वीम प्रसाद एसाई जी सतीश रेड़ी और टास्क फोर्स में हमारे ओस्डी पी राता किश्ण राओ और उनके पूरे टीम मेंबर खास करके इंस्पेक्टर राजेश और सब लोग हमारे जॉइंट सीपी सीचेस अभिनाश मुहनती के लीडर्शिप में यह केस को डिटेक्ट किये और अ एस पर दो लॉग जो केंसर्ण सेक्शन से अंडर 469 505 419 468 यह सब केता है हम लोग केस को फर्दर आगे पोर्ट में डालेंगे थैंक यू सो मुच कर दो